आलू पूरी जितनी ये दिखने में अटेम्प्टिंग है, उतनी ही खाने में डिलीशियस है। और भाई इसकी बनाने की तो बहुत ही लंबी प्रोसेस है, चार लेयरिंग में बनती है, बट इसको इतना फास्ट और बढ़िया बनाते हैं ना कि भाई एक बार अगर आपने खा ली ना तो आप इसके फ़ैन हो जाने वाले हो, ये मेरी गारंटी रहने वाली है। तो फर्स्ट लेयर में इसमें egg लिया जाता है, उसको बढ़िया से तोड़ के उसका बनाया जाता है एक बढ़िया सा ऑमलेट, जिसकी एकदम पतली सी लेयर रहती है और उसको बाद में आलू पूरी का शेप दिया जाता है, जिसमें egg AalooPuri बन रही है तो उसमें आलू पूरी का शेप देना जरूरी है। तो उसमें एकदम ग्लास की सहायता से उसको गोल कटिंग कर लिया जाता है और उसको बाद में बढ़िया से प्लेट में सजा के रख दिया जाता है। और उसके बाद में तैयारी होती है सेकंड लेयर की, जिसमें ये बनाते हैं इसकी ग्रेवी, जिसमें इसका रहता है बढ़िया सा टेस्ट। इसमें डाले जाते हैं आठ से दस तरह के मसाले, जिसमें बनाते हैं टमाटर के साथ में ग्रेवी और इसमें डाला जाता है ग्रीन ऑनियन, उसको बढ़िया से क्रश करके पानी ऐड करके और इसमें बढ़िया मसाले डाल के उसको बनाते हैं बढ़िया सी ग्रेवी, जिसमें इसका टेस्ट सबसे मेन रहेगा क्योंकि ग्रेवी का टेस्ट रहने वाला है। और इसमें डाला जाता है बॉयल egg, जो कि egg AalooPuri है तो इसमें थोड़ा बहुत egg का फ्लेवर आना ही चाहिए, तो उसके लिए बॉयल egg को भी ऐड किया जाता है। और उसी मसाले के साथ, उस ग्रेवी के साथ में उसको मिक्स कर लेंगे पानी की सहायता से, थोड़ी सी लिक्विड टाइप ग्रेवी बनाएंगे ताकि वो आलू पूरी में बढ़िया से रह सके। और इसमें चीज़ी फ्लेवर देने के लिए इसमें लिक्विड चीज़ भी डाला जाएगा अमूल का। और बढ़िया सा देखिए उसका कलर एकदम आ गया है ऑरेंज हल्का लाइट, और उसको ग्रेवी को अभी निकाल लिया जाएगा और ये जाएगा अभी आलू पूरी के ऊपर अप्लाई होने के लिए। तो बढ़िया से हर पूरी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो देखिए कितनी ही बढ़िया लग रही है। और उसका जो पूरी का शेप आया ना वो एकदम गोल, भाई बहुत ही बढ़िया लग रही थी। नॉर्मल सी पूरी देखते हैं ना आपने तो कोई टेढ़ी कोई मेढ़ी रहती है, बट यहाँ पे एकदम गोल शेप आने से उसका लुक बहुत बढ़िया आ रहा है। और अभी इसकी तीसरी लेयर बन रही है जिसमें इसमें चीज डाला जाएगा, जिसमें ग्रेटेड चीज भी रहेगा और लिक्विड चीज भी रहेगा। और ये रहेगी एकदम चीजी वाली ग्रेवी, जिससे आपको चीज वाला बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आने वाला है। और जो चीज के लवर है ना उनको तो बहुत ही ज्यादा मजा आ जाने वाला है, क्योंकि इसमें इतना भर भर के लिक्विड चीज डाला गया है, ग्रेटेड चीज डाला गया है। और हर पूरी पर बरोबर से इसको अप्लाई किया जाएगा ताकि आपको हर पूरी में बढ़िया सा चीज का फ्लेवर आए और एकदम आपको चीजी चीजी मजा आ जाए। तो भाई इसमें चीज डालने के बाद में इसमें आ रही है अभी चौथी प्रिपरेशन, जिसमें इस पे लगेगा तड़का, स्पाइसी थोड़ा रहेगा, जिसमें डाला गया है ग्रीन चिली पेस्ट और ऊपर से डाला गया हरा लहसुन और हल्के से मसाले ऐड किए गए हैं। और अभी इसको थोड़ा पकाने के बाद में ऐड किया जा रहा है पानी और लिक्विड चीज, जिससे इसका जो स्पाइसी का लेवल है वो थोड़ा बना रहे और बढ़िया सा इसका फ्लेवर होने के बाद में इसको भी डाला गया है आलू पूरी पर। और आलू पूरी पर भाई इसका जो फ्लेवर आएगा ना मिक्स, ओ हो हो भाई क्या ही बोलूं। और ये देखिए ये आ रहा है लास्ट में नाचोस, जो कि भाई क्रंचीनेस का अपने को बढ़िया सा फ्लेवर देगा। जहां पे आप हर तरह का फ्लेवर करोगे वहां पे अंदर एक क्रंची फ्लेवर भी आएगा। तो बहुत ही बढ़िया आलू पूरी तैयार हो गई थी और इतनी डिलीशियस दिख रही थी ना भाई, मेरे से तो रहा नहीं गया, मैंने ट्राई की। अगर आपको ये वाली ट्राई करनी है तो यहाँ पे जाके जरूर से ट्राई कीजिए।